कि फ्लाइट फोबिया के बारे में मैं आपसे आज बातचीत करने वाला हूं बीए वीडियो में आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपकेलकर में मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा वेसे में तक नहीं हूं महाराष्ट्य में अकुला में प्रैक्टिस करता हूं देल्ली का एक बहुत बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट आज मेरे पास में आय उमर करीब करीब 45 साल की और उनको भी ये प्राब्लम है कि अच्छा नक एक दिन ऐसा हो गया कि वो देल्ली से वांबे में फ्लाइट में जा रहे थे और जैसी फ्लाइट ने हवा में उड़ान लिया तो एक दुब उनको ऐसी बहुत सारी घबराट होगी उनको लगा कि दगदगदग कर रहा है उतना पालिपेटेशन इतना हाथ कापने लगे ना पसीना आ गया उनको और उनको भी समझाने अभी क्या करू क्या ने तो इतने बेचन होगे उनको लगा कि मेरेको आटक आगा तो मैं मर जाओंगा इतनी घबराट इतना बेचन इतना एंग्जैड आपने बिजनेस के लिए उनको सिंगापूर जाना पड़ता है चाहना जाना पड़ता है इंटरनेशनल फ्लाइट से वैसे नेशनल फ्लाइट भी है जैसा बंगलोर डेली बॉंबे हर्दम जाना पड़ता है और बोली कि अभी मैं तो पिछले दो साल से इसमें परिशान हूँ और मुझे तो भी प्राब्लेम ही हो गया मरा धंदा भी बैठना मतलब बैट अब ऐसा होगे कि उनका इदी प्लाइन ने किया कि फ्लाइट में जाने का प्लाइन है तो वो प्लाइन है करके उनका अभी धड़कन शुरू हो जाती है एंग्जैडी शुरू हो जाती है मतलब जैसा वो हवाई जाज के मतलब एरपोर्ट के तरफ जाते है तो घर से भी निकल गया तभी उनको ऐसा लगता है कि अभी अपने को कुछ हो जाएंगा घरानी वो टिकट कैंसल कर देंगे घर पर वापस आजाए अब यह वेक्ति आने के बाद में मैंने उसको पूचा के उपर असर हो रहा है क्योंकि अभी जब हवाय जाज से हुंका कार्यकरम है गो मने फिरने का और बिजनेस करने का और उसका अभी फोबिया होगा तो भी ऐसा गया तो उनको मैंने बदा कि बही मेरा quiet लगेगा एक्दम relaxed लगेगा ताकि आप आराम से जा सकोंगे suffer कर सकोंगे number एक number दो मैं हरदम के लिए आपको जो वैसा भी अभी उनको suffer भी नहीं कर रहे ट्रैवल भी नहीं कर रहे तभी उनको थोगाओ सा anxiety ऐसे feeling आ रहे थे ऐसा डर लग रहा था नीन बराबर नहीं हो रही तो उसके लिए उनको मैंने कुछ दवाई यहां प्रिस्काइब किया यह दवाई आप रोज के लिए और तीसरा मैंने बताया कि आप सेल्फ हिप्नोडाइस कुछ कोई। नैस के आपका डिसीडेशन में डिस सफर कर रहे और आप यहां बएटेज हो घर में बऐटे हो और घरमें बढ़के एक पूरा बदढ fuel रेलाक्स करने का है, घर में बैटे-बैटे और वो वहां जाने का है, मतलब वहां जा रहे ऐसी कलपना करने का है, कि अपन वहां इमेजनेशन में वहां जा रहे, घुम रहे होई जाज में, यह प्रैट्रीस करने के लिए उनको मैंने बोला, वैसी वहां जब ऐसा अटक आ जा करना कि मुझे जो आ रहे विचार है यह थौट से और आपके थौट को भी आपज़र करो साक्षे भाव से और यह प्रैक्टिस करने पड़े तो उनको इसा पूरा मैंने प्लैन बताया और उनको मैंने बहला कि पक्का आपका ठीक हो जाएगा और यह पूरे फोबिया या पैनिक अटेक्स है यह यही मेध्यों से ठीक हो दे आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो ज करने का सफर करने का प्राबलम है उनको बहुत मदद हो जाएंगी इसके यह वीडियो से सो जो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारा जो हॉस्पिटल है वहाँ लोग खुद आके इलाज कर लेते हैं आप भी यह वीडियो शेयर करो ताकि लोगों को फायदा हो लोग तो हमको यह बोलते कि आपका वीडियो देखें अच्छा लगने लागा बहुत यह बात है तो थेंक्यू फर वाचिंग अ कि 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 झाल झाल झाल